नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अभी क्रिएशंस पे। दोस्तों आज मैं जा रहा हूँ बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कंवरिया पथ, जहाँ से लाइन लगता है। तो क्या स्थिति है वो देखते हैं, अभी हट गया है या फिर वहाँ पे अभी लगा हुआ है, आ, बोल सकते हैं टेंट वगैरह, वो सारी चीज़ देखेंगे और प्रशासन है कि नहीं वो सारी चीज़ दिखाएंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे न्यू आए तो चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आपको। हाँ तो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं और ये देख सकते हैं आप, जो भी कांवरिया भाई आए होंगे आपको पता होगा यहाँ पे लाइन लगता है और यहाँ पे काफ़ी प्रशासन रहते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे भी प्रशासन एक भी दिख रहा है या नहीं। तो जैसे जैसे आगे अगर हम लोग जाते हैं तो यहाँ देख सकते हैं कुछ प्रशासन दिख रहा है। ओके, मतलब कि अभी भी यहाँ पे अगर भीड़ लगेगा तो इसी के थ्रू से जाना पड़ेगा। देख सकते हैं हर जगह प्रशासन लगा हुआ है और ये टेंट भी लगा हुआ है और मुझे लगता है कि ये भादा तक लगा हुआ रहेगा। मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों को दो चार दिन में इस जगह का अपडेट देता रहूँ कि हटा हुआ है या लगा हुआ रहता है, वो हम सारी चीज़ आपको दिखाएंगे। तो आगे और भी आगे हम लोग चलते हैं। अभी तो फ़िलहाल भीड़ नहीं है, तो किस प्रकार से ये हमारा जो लाइन लगते हैं वो चीज़ हम दिखाते हैं कि हर जगह दिया हुआ है, सिर्फ कि वहाँ पे दिया हुआ था। तो ये देख सकते हैं इधर से हम लोग आते थे, जितने भी जल चढ़ाने के लिए काफ़ी भीड़ होता था, तो ये लाइन आपको साइड से आना पड़ता था। तो अगर अभी आप देखें तो यहाँ पे एक भी कांवरिया नहीं है, एकदम खाली पड़ा हुआ है और सुनसान सा लग रहा है। जैसे होता है ना कि एकदम पूरा एकदम सुनसान है, जिस तरह का अभी बोल सकते हैं किसानों का हुआ है सुखाड़ घोषित है, उसी प्रकार से ऐसे देखने को मिल रहा है। अभी एक भी कांवरिया यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। और प्रशासन की अगर बात करें, हर जगह एक दो लगा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे भी पुलिस वगैरह दिया गया है, आर्मी वगैरह को ए, एक दो, ताकि अगर भीड़ होता है तो तभी यहाँ पे रहेगा। मतलब कि आ, इस बात से देख के हमको पता चल जा रहा है कि हमारा जो है भादा तक प्रशासन रहेंगे, कुछ कुछ प्रशासन जो कि भीड़ को मेंटेन करेंगे। वो में भी हो सकता है कि कभी भी भीड़ बढ़ सकता है, भादव का मौसम में कभी-कभी भीड़ बढ़ जाता है, कभी-कभी नहीं आता है। हो सकता है कि सोमवारी की सोमवारी को ज़्यादा जनसंख्या में भीड़ रहे, इसलिए। तो चलिए इधर देखिए सब्जी वगैरह बिकने लगा यहाँ पे। किसी आ, किसी प्रकार का यहाँ पे बोल सकते हैं सुविधाएं नहीं है, सिर्फ लाइन कतार है। आप सिर्फ पूजा करिए आइए, बस उतने से ही मतलब है। और ज़्यादा अगर आप सुविधाएं खोजना चाहें खोज रहे होंगे तो नहीं मिलने वाला। यहाँ पे भी बहुत सारा सेवा शिविर लगे हुए रहते थे, लेकिन यहाँ पे कुछ देखने को नहीं मिलेगा। और जाहिर से मुझे नहीं लगता है कि अभी यहाँ तक भीड़ आएगी। और प्रशासन अगर इनको रखे हैं तो मेरे ख्याल से शायद लग भी सकता है।
इसलिए इसको हटाया नहीं गया है। देख सकते हैं हर जगह एक आध दो पुलिस लगा हुआ है प्रशासन, और पूरा ये पूरा भरा हुआ रहता है सावन में। अगर आप सावन की वीडियो अगर आप मेरे नहीं देखे हैं तो जाइए, बहुत सारा मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ। ये सब जगह जो है ना पूरा भरा हुआ रहता है और एक दो कांवरियों से नहीं, एक लाइन में लगभग आठ दस कांवरिया भरे हुए रहते हैं। तो ये देख सकते हैं पूरे जगह लाइट लगा हुआ रहता है और पूरा ये भरा हुआ रहता है सावन में। तो अभी पूरा खाली दिख रहा है और ये धीरे धीरे खुल भी जाएगा। देखें आगे चलते हैं, बीएड कॉलेज तक जाएंगे और बीएड कॉलेज के आगे हुआ तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी बीएड कॉलेज में बहुत सारा रो बना हुआ रहता ताकि उसमें घुमा के जो है भीड़ को कम किया जाता था। भीड़ मतलब कम नहीं, भीड़ को मेंटेन किया जाता था ताकि ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ ना हो। तो इसलिए इतना दूर लंबा लाइन लगा हुआ रहता था और काफ़ी संघर्ष होता था जितने भी कंवरिया आते थे। और उनको पता होगा जो इतने दूर तक पहुँचे होंगे लाइन लगने के लिए कितना तकलीफ़ हुआ होगा सावन में। जो जो इतना दूर तक आए प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मुझे लगता है इससे आगे भी जाना पड़ा होगा, अगर सावन के सोमवारी में आए होंगे तो यहाँ तो, तो मुश्किल ही है, जितना भी है दूर जाना होगा। और ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं टेंट बना हुआ है, ये हमारा बीएड कॉलेज है और यहाँ पे बहुत घुमाया जाता था। तो चलिए देखते हैं बीएड कॉलेज में, ये देख सकते हैं ये बीएड कॉलेज है और ये जो है प्रशासन के लिए रहने के लिए व्यवस्था था। तो चलिए आगे और हम आपको दिखाते हैं किस प्रकार से इधर से सारा घूमते थे, ये जो दिख रहा है। और ये पूरा कॉलेज है। और मैं बता दूं कि इस कॉलेज को पहली बार घुस रहा हूं और मुझे पता था बीएड कॉलेज कहाँ था ये नहीं पता था, लेकिन सावन में पता चला कि ये बीएड कॉलेज है और आज मैं इस कॉलेज को घुस घुस रहे हैं, जबकि मैं देवघर में रहता हूँ। और ये देख सकते हैं पूरा टेंट बना हुआ है ये। और आ, आप ही लोग बता सकते थे कि यहाँ पे क्या प्रशासन रहते थे या कुछ भजन कीर्तन होता तो वो आप बता सकते हैं। और ये जितना फील्ड आपको खाली दिख रहा है ना, इसमें पूरा सा रो बना हुआ रहता था जो कि उसमें घुमाया जाता था। लगभग इसमें पाँच या एक हज़ार या दो हज़ार कवरिया तो ऐसे ही घूम जाएंगे इसमें, इतना रो बना हुआ था, उससे ज़्यादा हमको लगता घूम घूम जाता होगा। कमेंट में ज़रूर लिखिएगा जो यहाँ तक पहुँचे होंगे और घूमे होंगे तो उसको पता होगा, क्योंकि उस टाइम तो यहाँ पे घुसने के लिए नहीं अलाउ किया था, सिर्फ कंवरिया ही घुस सकते हैं, इसी वजह से मैं आपको यहाँ पे नहीं दिखा पाया। आगे चलते हैं, नींद भी आ रहा है मुझे, चलिए आगे चलते हैं, दिखाते हैं आपको। ये जो है आ, अभी बीएड कॉलेज से आगे चल रहे हैं और ये हम लोग नंदन पहाड़ की ओर जाएंगे। और यहाँ पे भी देख सकते हैं प्रशासन लगा हुआ है, इस सब की भी अभी ड्यूटी है।
और आगे देख सकते हैं खुल गया है बांस वगैरह, ये सब दोनों साइड लगा हुआ था टेंट, दोनों से ही इस तरह लाइन के लिए बांस से पूरा घेराव किया हुआ था। देख सकते हैं सारा बांस खुल गया है। आगे तक चलते देखते हैं, हो सकता है कि धीरे धीरे खुल रहा होगा। आप ये जगह से भी आप गुजरे होंगे। बाएं साइड से लाइन लगने के लिए जाते थे हमारा कुमेठा और दाहिने साइड से आते थे। तो सोच सकते हैं यहाँ से अगर कुमेठा की बात करें पाँच या छः किलोमीटर पड़ेगा, पाँच छः किलोमीटर इधर से जाते थे, उससे ज़्यादा ही होगा मुझे लगता है सात या आठ किलोमीटर होगा, ठीक है। इधर सात या आठ किलोमीटर इधर से जाते थे और फिर वापस भी सात या आठ किलोमीटर आपको वापस भी आना है। तो सोच सकते हैं कितना दूरी होगा। मतलब कि अगर आप जल चढ़ाने के लिए देवघर पहुंच चुके हैं तो देवघर से आपको लगभग सोलह या सत्रह किलोमीटर आपको घूमना पड़ेगा लाइन में लग के। तो ये था स्थिति श्रावणी मेला का। तो सोच सकते हैं कितना भीड़, यहाँ पे जगह नहीं रहता था। इस जो टोटो चल रहा है तो टोटो इधर घुसने के लिए नहीं दिया जाता था। देखिए बाएं साइड जो अभी हमें गली घुसे, इसमें जो हमारा ये है इधर से कुमेठा की ओर जाता था, लेकिन इधर देखिए खुल गया सारा टेंट, तो मैं इधर नहीं जाऊंगा, आपको इधर दिखाता हूँ कि इधर किधर से लाइन आती थी। चलिए आगे, ये आपका कुमेठा जाता था, ठीक है, लेकिन अभी हम लोग इधर दिखाते हैं जो जिधर टेंट लगा हुआ है। ये देख सकते हैं ये जो टेंट लगा हुआ है इधर से क्या करते थे, आते थे। सबसे पहले कुमेठा जाएंगे, कुमेठा से दाहिने साइड से आते रहना आपको। तो काफ़ी बड़ी संख्या में कंवरिया पहुंच रहे थे। तो प्रशासन भी क्या करते हैं, उसको मेंटेन करने के लिए काफ़ी दूर ले जाना पड़ता था। अगर यहाँ से लगाते तो फिर तो और भी ज़्यादा भीड़ होता और जल्दी जल्दी पूजा भी ना हो पाता था। तो अगर इनको घुमा दिया जाता था तो उसको समय मिल जाता था और अच्छी तरीके से सब कोई पूजा भी कर सकते थे। और एक चीज़ और, आरघा सिस्टम लगा के तो और भी जल्दी जल्दी हो जाता। अगर आरघा सिस्टम नहीं रहता तो और भी दिक्कतें होती और बहुत आपको इंतज़ार करना पड़ता। आप लोग सोचते हैं ना कि आरघा सिस्टम हटा दिया जाए, तो आरघा सिस्टम अगर हटा दिया जाता तो और भी आप पूजा नहीं कर पाते। तो ये था हमारा श्रावणी मेला का स्थिति। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये मैं इसलिए आपको दिखाया ताकि आप लोगों को पता चले कि श्रावणी मेला और अभी में क्या स्थिति, क्या अंतर है, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और अभी आगे मैं धीरे धीरे पार्ट वाइज करके आपको दिखाएंगे। तो इधर सारा चीज़ खुल गया है इसलिए मैं आपको नहीं दिखाया, फिर आगे चलेंगे तो मैं आपको आगे दिखाऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को क्या करना है, आपको लाइक करना है, शेयर करना है और दोस्तों तक भी शेयर करना है। और चैनल पे जो न्यू आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी करना है ताकि मैं मोटिवेट हूँ और आपको इस प्रकार के वीडियो दिखाता रहूँ और जो भी आपके डिमांडेड है वो मैं आपको दिखाता रहूँ, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा अपना राय जो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मैं आगे नंदन पहाड़ का वीडियो किन्हीं अन्य वीडियो में दिखाऊंगा। Thank you.